शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें आ उनान सब्सक्राइब की लिए सुद्दी। के लिए सुद्सक्राइब के लिए ड बेल आई की यहिए। झालं पर खित्वट्सक्राइब के लिए। कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो दो कर दो वट ब रहताए कि अ, पुछा कर दो कर दो collect the time झाल झाल हमारी इंटेलीजेंस रिपोर्ट कर रही है के मेजर राम सरहत के पार एक जिहादी केंप में है धोके से लेकर गए हैं मेरे भाई को मर्द होते तो मैदाने जंग से लेकर जाते हिजड़े कहीं के हकीगत तो यह है कि इस वक्त वो दुश्मन की कैद में है तो आप कुछ करते क्यों नहीं सर इंदुस्तानी फौजियों को तो वापस बुलाया जा सकता है न हर चीज़ का एक प्रोसीजर होता है हमारी सरकार मेजर राम की रिहाई के लिए कोडिनेट कर रही है थोड़ा वक्त लगेगा हो मुच मोट आइंग नाइटीन सिक्स्टिफाइव और नाइटीन सेवेंटीवन के हमारे जवान आज तक घर नहीं लोटे तीस साल से ज्यादा हो गए जिन नई नवेली सुहागनों ने हाथों में लाल चूड़े पहन कर अपने फौजी पतियों को सुहाग का टीका लगा कर घर से विदा किया था वाज तक उनका इंतजार कर रही है भले उनके हाथों में लाल चूड़िया है मगर उनके सर के बाल सफेद हो गएं सर अपने पतियों की राह तक्ते तक्ते उनकी आखे पत्थरा गई है और जिन अभागनों की कोख में बच्चे थे वो बच्चे पैदा होकर जवान हो गए और आज भी इसी उमीद पर जी रहे हैं कि शायद आपका कोडिनेशन कुछ असर दिखा है और उनका बाप घर लोटा है लेकिन मैं अपनी भावी के साथ ऐसा नहीं होने दूंगा कभी नहीं होने दूंगा मैं उनकी कोख में पल रहे हैं बच्चे को उसके बाप की गोद दूंगा I will do that, sir, I will do that मैं ढूंगे लाओंगा अपने राम भाया को मैं रुक जाओ, सरी ऐसी कोई हरकत मत करना जिसकी वज़ासे तुम्हें सारी सिंदगी पच्चताना बढ़े प्यार करने वाले कभी पच्चताते नहीं है, sir प्यार पर निछावर हो जाते हैं और राम भया तो मेरे लिए, शुरी राम करते हैं आपमिया आपमिया बचायों मेरे आरे देखो किनी दोर से आख लगी है मिझ आप ऐगापी Zaada और ऌमैं कर अपरो अपर नपरो एपसी ओा है लँग आप पर आप मिझ आपि आप आप मिझ आपि.. आपि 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 drip कि मिझ आपिई Way कि यह पुंद करें में तुम्हरा बला करें मैंटा मेरा बच्चा आप प्लीस चलके जल्दी से गाले में बिठाईये प्लीस जल्दी प्लीज जल्दी प्लीज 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 अटिये प्लीज प्लीज अटिये मांज बर्तन मांज सब हदम हो जाएगा साई सनी शारुक सब निकल जाएगा नाम क्या है सलमान बिना कमीज बत्तमीज कहां का रहने वाला है अल्ला की जमीन का पैदा होते ही माबाप ने कहीं फेंग दिया बच्पन में बुड़े फकीर ने पाला बड़ा हुआ तो कभी मस्जिद में तो कभी सड़कों पर जिंदगी गुजारी यानि कि अकेला है कि बिल्कुल मेरी तरह कि तूने तो जजबाती कड़ा रहे मेरी आंके नम कड़ाली क्या सोच रहा सलमान यार आज बंजारों की बस्ति में नाच गाने का प्रोग्राम है चल चलते मज़ा आएगा नहीं यार मेरा मन नहीं कर रहा है और मेरे पास अच्छे कपड़े भी नहीं है अरे यार तू कपड़ों की फिक्र क्यों करता है मेरा भाई दुबई से हमेशा अच्छा मेरे लिए अच्छा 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 लाएगा तू पहन लेना पर चल मज़ा आएगा यार चल आजा कर दो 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 ईक पाकिस्तानी चहरा उस पेज उल्फों का पहरा जैसे कोई पहना गया, जैसे कोई पहना गया, दुलहन को पोलों का सिहरा मेरी नजरों ने तेरे लबों को चुमा, मेरी नजरों ने तेरे लबों को चुमा, दिल, दिल, दिल पर देसी हो गया, दिल पर देसी हो गया इस दिल को ये कैसा अहसास है लगता है क्यों ऐसा तो कहीं पास है तेरी खुश्ब हवाओं में बिखरी हुई लगता है ये शाम कुछ खास है जुकी जुकी नजरों से चोरी चोरी देखा दिल पर देशी हो गया दिल पर देशी हो गया आचल तेरा ख्यालों पे यूच्छा गया रात में ही सवेरा नजर आ गया तेरी जहां जर की गुजी सदाए सनम प्यार चुपके से सावन बरसा गया चहरे से जुल पे हटा के जो देखा दिल दिल पर देशी हो गया दिल पर देशी हो गया पर देशी हो गया इश्क है मेरा नाम इश्क है मेरा काम मेरी अदा कुल पानी पर लोग करें बदना दम है तदान था वर्ना पे चली सरा सरा हाई धीर धीर आचल शाने से धलका धीर धीर आचल शाने से धलका धीर दिल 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 पर देशी हो गया दिल पर देशी हो गया एक पाकिस्तानी चेहरा उस पे जुल्फों का पहरा जैसे कोई पहना गया जैसे कोई पहना गया दुलहन को फूलों का सिहरा मेरी नजरों तेरे लबों को चूमा दिल दिल पर देशी हो गया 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 वा सुभान अल्ला सलमान साई सुभान अल्ला क्या गाते हो क्या नाचते हो सुल्तान बुलताई जी साई आज सलमान साई ने साई खुश मिजास का दिल खुश कर दिया इसलिए आज हम इसकी तरक्की करते हैं, आज से सलमान साइं बातन नहीं माझयेगा, बल्के वेटर का काम करेगा, और सुनबे सुल्टान, वो जो जो जोन्य लीवर समोसे के साथ हम लोग चट्नी पेश करते हैं न, आज से उस चट्नी का नाम होगा, सलमान चट्नी, नहीं, Selena हो सकता इनका नाम रखिये सलमान शीक कबाब नाम सुनते ही मुझे पा मुझे पा नहीं आजा बाइगा चलेगा ना सेल्मान सीक कबाब चलेगा साइं हाओ अल्ला हूँ अल्ला हूँ जिहादियों इस्लाम की हिफाजद करना हमारा फर्ज है आज कश्वीर में हमारे मुसल्मान भाईयों का कतल याम किया जा रहा है हमारी बेहनों की अस्मत को लूता जा रहा है उन्हें हमें इन काफिरों के जुल्म से बचाना है जिहाद हर मुसल्मान पर फर्द है हमें अल्ला की राह पर जिहाद करना होगा झालर यत्विन झालर हूब झालर यत्विन झालर हूब झालर हुव ऐल्ला हुआ झालर हुआ अल्लाहू कर रहा था कोई ताक जहाग नहीं कर रहा था जनाब मैं तो आपका ये कार्ड लोटाने आये था कि अच्छा इन्हें ट्रेनिंग करते देखकर जनाब मेरे तो जिस्म के रोंगते खड़े हो गए थे मुझे ऐसा लगा कि अगर दुश्मन मेरे सामने आ जाए उसकी तो मैं चला एक दिन मौका दूँगा ठेका यला कि सल्मान सुल्तान साइं आज कर्णल बशीर के घर में पाटी है आड़ बजे ओडर क्या मिला है शारुक मूर्ग सनी पराठे विपाशा बिरियानी करीना करी सोनू शाही टुकडा और तब्बू हल्वा लंबा आडर मिला है अल्ल परण बटन करी कर है आगा है याणकर डगार कुल। आडर में खिर अल्वाजर करूशल अबिए अल्याखा आट साफूल तू कौन कहां से आई है ये हुजन कहां से लाई है तू कौन कहां से आई है ये हुजन कहां से लाई है तेरा नूर नहीं इंसानों सा क्या खुदा से मिलकर आई है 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 क्या खुदा आई है क्या खुदा से मिलकर आई है इस जहां में किसकी अमानत है तू किसके दिल की महबत है है कौन नसीबों वाला जिसकी तू तु तुलहन बनकर आई है तेरा नूर नहीं इंसान वसा क्या खुदा से मिलकर आई है क्या खुदा से मिलकर आई है तू कौन कहां से आई है यह खुदा से लाई है तेरा नूर नहीं इंसानों साथ क्या खुदा से मिलकर आई है क्या खुदा से मिलकर आई है लुदा से मिलकर आई है लुदा से मिलकर आई है अबाल आपके पारिक शेडा आपगरे सीघर्फ, पारिक शेडिक शेयरा इंद्क्रिप्स, एम शेड़ारी भी है आपके बहुत करने बालत शेड़ें विभाल निवेत यूजद आपके शेकरशना विभाल्टर कोनापक शिर्प शेड़ा एसाई ही क्यों मौत को देख रहा है बाई जानता है कौन है ब्रिगेडिया सरफरास खान साब की साभजादी है गोली मार देंगे दर्मद्दे काम कर काम कर काम कर अरे वो देखो वेटर पर दिल आ गया है क्या अरे रुकसर यह वही लड़का है जिसने तुम्हारी जान बचाई थी वाट हाँ रुकसर यह वही है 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 कम लो साही तुम्हारी मौत खुछ जलकर तुम्हारे पास आ रही है हाई जी अच्छा हो आपसे मुलाकात हो गई वरना आपका शुक्रिया कैसे आदा करती जी किस बात का शुक्रिया इसकी चान बचाने का जी वो तो मेरा फर्स था आए हम आपको हमारे अब्बू से मिलवाते हैं वो आपसे मिलके बहुत खुश होंगे जी जुरूर जुरूर चलो साहीं और शेख साहब वहीं बेहोश हो गए आदाब आदाब इसक्यूज मी अब्बू प्लीज कम प्लीज यह हमारे अब्बू है और यह मैंने तो आपको नाम ही नहीं पूछा जी सलमान आदाब जीते रो अब्बू उस हादसे से इन्होंने हमारी जान बचाई थी ओ सलमान भाई हम आपके बहुत शुक्र गुजार हैं इसकी कोई जरूरत नहीं जनाब बेटा कभी हमारे घरा आना वहां खुलकर बाते होंगी जी बहुत खुब जनाब और केटियर साब के लड़की और यह है तुम्हारा आना बहुत अच्छा लगा सलमान फिर कभी आना जी शुक्रिया सर बेटा इनुरा गेट तक चोड़ाओ जी अल्लाहाफिस अल्लाहाफिस अदाब जनाब और बाटीड कि अंदर हैं घर तक वे होंचा अल्ला ने चाहा तो दुबारा मुलाकात होगी अल्लाहने शाहा है इसलिए तो दुबारा मुलाकात हुई है और होती रहेगी अल्हाफेज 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 ना जाने हमारी खुश्यों को किसकी नजर लग गई आप हिम्मत रखना भावी कि पुच्चन से अल्हाफेजा करो नाने हमारी तो अल्हाफेज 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 अल्हाफेजाकात हुई यह क्या नहीं हारिका ओ आज तो मेरा जनम दिन है थैंक यू आपको तो कुछ भी याद नहीं रहता oh my god मैं तो भूली क्या था आज तो तुम्हारा जनम दिन जी नहीं जी नहीं तो फ्रसानी का जनम दिन होगा नहीं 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 जान हैपी वेडिंग अनिवर्सरी आपको भी प्रणाम भैया प्रणाम भावी भावी हापी वेडिंग अनिवर्सरी अब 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 आप इस नहीं होताए अब भावी जी यह तो जीन तो अब जैस्व फिलेग वह इल्की अत्रणाई शादी की सालगेरा बहुत-बहुत मुबारक हो थैंक यू सर निहारी का बेटी आपको भी बहुत-बहुत मुबारक हो थैंक यू अंकर मेजर राम एक बहुत इंपोर्टेंट मिशन है आप जस्वन्त और नासिर फॉरन आफिस में रिपोर्ट करें हमारी इंटेलीजेंस के मिलीटेंस की एक टुकडी इस इलाके में कहीं छुपी हुई है आप अपनी कंपनी की एक प्लाटून स्ट्रेंथ के साथ उन्हें अलिमिनेट करेंगे खत्म कर देंगे उन्हें लेकिन ख्याल रहे कि दुश्मनों की तादा तुम लोगों से कहीं ज़ादा हो सकती है and minded they are fanatics and religiously motivated होंगे सर लेकिन हम एक एक हिंदुस्तानी भी तस तस के बराबर होते हैं सर और फिर सर हमें सिखाया भी गया है कि जंग होसले से लडी जाती है तादात से नहीं किसम जुर्रत है जो लाए हमारी परवाज में कोता ही हम परों से नहीं होसलों से उडता है आए लाइक और कॉन्फिटेंस गुड़ लख एंड गुड़ हंट्रिंग सब्सक्राइव गुरू सामने केया ना सवाल आख से एक लड़ाओं तबहें को बिन सिंग नाम कहाओं जूंदर है पुतर दुश्मनांदे फटे चाक्के आई ओए एक एक नुचूण चूण के मा भीजी वहे गुरुजी ता खाल सा वहे घुरुटि देषा जी फटे ओग आणा माशाल्ला मेरे बेटे को नजर नालगे किसी की तेरे सामने तेरे बेटा नहीं वलकि वतन पर कुरबान हो जाने वाला एक हंदुस्तानी फौझी ख़ड़ा है मैं जानती हूं मैं एक हंदु लेंदों में शेरपुत्तर अपने क्लिप रमाया हुआ कि किया देख रहें मेजर साथ मीं नहार रहा हूं अपनी निहार हो जयाता हूं कि यूंद नहारता रहूं हमेशा हमेशा के लिए प्यों कि जानने नहीं है क्या जनाव आपका अंदास तो ऐसा है जहसे मैं तफ्री के लिए जा रहा हूं अगि भई मैं लडाई पे जा रहा हूं आपको कोई टेंशन वेंचन नहीं होरी तक्राइं जेशा की साधी स्वाउय जो लडाईत पे मैं भगवान से हमेशा प्राथ ना करती हूं किस वर्दी से मेरा रिष्था कभी न डोटे भाईया जसुन भाईया और नासर भाईया आये हैं लीजिए है बुलावा आग्या नेहारिका अपने साथ साथ सानी का भी खयाल रखना यह सर्फ मेरा भाई ही नहीं हमारे बेटे जैसा है जी तो बॉइस तो एक्ट्स मुव नासर तुम अपने जवानों के साथ इस तरफ से मोचा समालो सर्फ जस्वन सर्फ तुम इस तरफ से और बहुत शांती के साथ बाड़ी पजणना याद रहे दुश्मन बहुत जालाग डूंट वरी सर्फ मैं कहले सब पर भाई बनूगा सर्फ इंशालाला सालों को भून कर पुरत आपना देंगे अल्दे बेस्ट ए liber कर दो कि अरिए याइ याइ याइं याइ याइं याइए याइए! अे वाइए! याइट! याइए! टो कर जिए थैंट आओ ब सकनल आप अजी आप ब मまた आपुल आप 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 अप, आ को आप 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 हाई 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 साइ हमार साइव च्वान मारेंगै है अट ागैया साहर एक एक डू पूंड़कर राके देंगा साहर हमारे इंच्वानों की शाहतात बेकान नहीं जाएगी आगे बलौं बारात मॅसकी कि जाएंग। अँपान इंपान इरेक नाएंग। कि प्रफ यो नाएंग। कि प्रफ एंपान कि प्रफ, कि इंपवाँ कि प्रफ, यो से वेड़ haz कि अउनन कि अमन प्रफ कि अमनुट कर दो, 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 क हाप जीम ज independence जाहिन साउ जाहिन जाहिन सार जाहिन जाहिन नाशित कि अअए नॉछा हुए जए लुए जए जब जिन्दा थे, तो दुश्मन थे, अब मर गए, तो दुश्मन भी नहीं रहे कौन दफनाएंगे तुम्हें, कौन मिट्टी देगा, हम दफनाएंगे तुम्हें, हम मिट्टी देंगे करने फे, तुम्हें तुम्हें, हम दूझा मिट्टी देगा थे, तुम्हें रहे ओ शहीदो ओ शहीदो तुम पे सारे देश को अभिमान है जान दी तुमने वतन पे हम पे ये एक एहसान है ओ शहीदो ओ शहीदो तुम पे सारे देश को अभिमान है तुम पे सारे देश को अभिमान है कि देश कर दो देश को अभिमान है तुम पे सारे देश को अभब शुम पेह रेका है पेहरे लाज देश को अभिमान है दुश्मनों की लाशों को भी हमने तो इस्सत बख्ष दी दुश्मनों की लाशों को भी हमने तो इस्सत बख्ष दी घर में अपने घर दिया ये शान हिंदुस्तान है घर में अपने घर दिया ये शान हिंदुस्तान है ओ शहीदो ओ शहीदो तुम पे सारे देश को अभिमान है तुम पे सारे देश को अभिमान है दिल का टुकला दे दिया हमने तो भाई जानकर प्यार को कमजोरी समझा कितना बेइमान है प्यार को कमजोरी समझा कितना बेइमान है ओ शहीदो ओ शहीदो तुम पे सारे देश को अभिमान है तुम पे सारे देश को अभिमान है ना करो कुम राह लोगों को धरम के नाम पर ना करो कुम रह लोगों को धरम के नाम पर गर खुदा तेरा है तो मेरा भी निगहवान है ओ शहीदो ओ शहीदो तुम पे सारे देश को अभिमान है तुम पे सारे देश को अभिमान है ना उठा ना उठा ना उठा ना उठा ना पाक नजरे मेरी सरहत की तरप भून कर रख दूगा मेरा नाम हिंदुस्तान है भून कर रख दूगा मेरा नाम हिंदुस्तान है ओ शहीदो ओ शहीदो तुम पे सारे देश को अभिमान है तुम पे सारे देश को अभिमान है तुम पे सारे देश को अभिमान है फिर जो छेरी फिर जो छेरी फिर जो छेरी जंग तो परसेगा सावन फिर जो छेरी जंग तो परसेगा सावन कून का नक्षो से मिट जाएगी जो भी तेरी पहचान है नक्षो से मिट जाएगी जो भी तेरी पहचान है ओ शहीदो ओ शहीदो तुम पे सारे देश को अभिमान है तुम पे सारे देश को अभिमान है जान दी तुमने वतन पे जान दी तुमने वतन पे हम पे ये एहसार है ओ शहीदो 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 पे सारी These पहीदो जहीदो जहीदो यहीदो जहीदो अझीदो यह बुमने चत्राव कि अभूए कि अभूए कि अभूए कि माफ करना माश को नहीं बचा पाया नहीं नहीं बेटा वतन पर जान देने वाले सिपाही कभी मरते नहीं वह अमर हो जाते हैं फाकर है मुझे इस पर कि मैं इसकी माँ हूँ एक शहीद की माँ हूँ कि कोई गलनी पुतर जी कोई गलनी जहां शिरी गुरु गोबिन सिंग जी ने अपने चार चार पुतर देश और धरम पर कुर्बान कर दिये थे वहां मैंने तो सिर्फ एक ही बेटे की कुरुबानी दी है वहां पुतर जीवा आपने तो अपनी मां के दूद का कर चुका दिया अधाब जनाब अधाब बहुत अफसोस की बात है जनाब कि आपके बाई जनाब फजल बेखने दुश्मनों के साथ लड़ते हुए शाहदत हसिल की हमें नाज है कि हमारे भाई ने शाहदत हासिल की मगर अफसोस इस बात का है जिस खेत में हमने खौफ और बुजदली की खाक डाली थी वहां चाहँ बाजी की फसल कैसे पैदा हो गई मुझे मेजर राम चाहिए जिन्दा बहुत कोशिशों के बाद भी जस्वन तो नासर का चेरा मेरी आखों के सामने से नहीं हड़ता है सर मैं तुमारे जज़बात की गदर करता हूँ मेजर राम आखिर कितने जस्वन सिंग और नासर खानों को बार बार मरना पड़ेगा सर कब तक चलता रहेगा ये सलसला अफसोस की बात तो यह है के हमारे मुल्क के रहनोमाओं ने हमेशा पाकिस्तान की तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाने की कोशिश की मगर सच तो यह है सर कि जब जब पाकिस्तान के नेताओं को अपनी कुर्सी खत्रे में नज़र आती है न तो जिहाद का नाटक शुरू कर देते हैं कि या पर कश्मीर का मुद्दा लेकर खड़े हो जाते हैं कि देखिएगा सर कि एक दिन पाकिस्तान में विक्रांती आएगी वहां की जनता जागेगी तब वो समझे कि कि हिंदुस्तान एक अच्छा पड़ोसी है एक बहुत अच्छा दोस्त है तब उन लाकों पाकिस्तानियों के हाथ हमारी दोस्ती के लिए बढ़ेंगे और फिर हम उन्हें अपने गले से लगाकर उनके दिल मुहबबत से बढ़ देंगे मीजर राम काश ऐसा हो ऐसा होगा सर चलता हूं सर जैहिन जैहिन वहां या खुश्बू आ रही है भाबी ऐसा लगता है जैसे किसी फाइव स्टार होटल के किचन में आ गया हूँ वैसे आपके हाथ के खाने का तो जवाब नहीं ऐसे थोड़ी न राम भाईया ने आपको पसंद किया है अच्छा मैं कहीं यहां खाना बनाने के लिए लाए गई हूं नहीं भाबी मैं तो आपके टैलेंट की बात कर रहा था बहुत भूख लगी है भाबी खाना दो ना प् करने के अच्छा बात कि प्राइब कि यारा बज़के भावी भावी अभी तक नहीं आए विकेटियर अंकल के ओफिस में फोन करके देखो ना जी कोई नहीं उठा रहा है मुझे तो मैं उनके मोबाइल पर ट्राय करते हूं अलो अंकल मैं निहारी का बोल रही हूं निहारी का बेटे बोलो क्या बात है अंकल मुझे राम से बात करनी है लेकिन राम तो तो दो घंडे पहले ही मेरे दफ्तर से जा चुका है अच्छा लेकिन वह अभी तक तो यहां पहुंचे नहीं है मैंने उनके मोबाइल पर बचाय किया था कि फोन आफ है वाइसी कि डॉंट वरी कि मैं पता करके अभी तुम्हें फोन करता हूं हाँ जी अंकर कि सर्ड्राइवर की लाश के पास मेजर राम का ना मिलना इस बात का सबूत है कि उसजिन्दा है लेकिन सवाल यह उठता है कि उसजिन्दा है तो है कहां हमारे जवानों ने पूरा जंगल छान मारा लेकिन मेजर राम का कहीं पता रहीं चला और मेजर राम ना मिलना कहीं किड्नेपिंग के तर पता नहीं तो संब्सक्राइब कि अगर उन्हें किड्नेप किया गया है तो या एक बहूत ही बड़ी साधिश है कि वो सकता है कि इसके पीछे आई एसाई का हाथ हो या फिर किसी कि मिलिटेंट और्गुनाइजेशन का अब अब क्या हो आपको मेजर राम के शौक से बेहोश हो गई थी पर आप लोगों के लिए खुशकबरी है मिसेस राम मा बनने वाली है थैंक यू डॉक्टर देख रहा हूं हमारी पाकिस्तानी भट्टी में तुम्हारे हिंदुस्तानी जोश का लोहा मौम बनके पिगल रहा है तेरी पाकिस्तानी भट्टी में तो इतनी भी गर्मी नहीं को हिंदुस्तानी मौम तक को पिगला सकाए तब रेज मियां दुश्मन के अंदर जब फॉलादी जजबा पैदा हो जाए तो उसे मारना तो बहुत आसान है लेकिन तोड़ना बहुत मुश्किल है लेकिन हमेसे तोड़ेंगे और जब यह तो बोलेगा बताएगा कि सरहत पार हिंदुस्तानी फौजों की ताकत क्या है और उनके मनसूबे क्या है नहीं इसने मेरे भाई फजल बेक को मरा है आज नहीं तो कल इसे हर हाल में मरना है प्रिगेटियर साहब हिंदुस्तानी फौज की ताकत का हिसाब आप रखें प्रिगेटियर साहब हम नहीं क्योंकि हम फौजी नहीं जिहादी है और जिहाद किसी मुल्क की सरहत से लिपट करने ही लड़ा जाता बलके उसके अंदर घुसकर लड़ा जाता है और हमारा मकसद है अपने कश्मीर से इनका तरंगा उखाड क इन शाला है किस तरंगे को उखाड भेगने की बात कर रा तू किस तरंगे को अरे जिस कश्मीर में केसर के खेत सफेव बर्फ के पहाड़ और हरे चिनार के दरक्ष एन और जिसे खुद्ध रफ्ने तरंगे से नवादा है तूस से तरंगे को क्या उखाड कर फेकेगा प्रगेडियर साब पंदरा जुलाई तक ही आपका है और उसके बाद राम कब आओके राम सकते लुक है दो नपके पॉक हाजै ऑनिक पुव यूँ बिnya औहें पी वां प्षू आ आई ओो बगkin वी बगके कह चक़ हम अचित आउओर ओittel खक다 पसकरो पसकरो अधरनिय भावी भले हिम्मत के परदे के पीछे आपने अपने दर्द को छुपा रखा है लेकिन हर पल अपने पती की राह तकती एक पत्नी के दुख को मुझसे ना छुपा सके आज सरहत पार भाईया दुश्मन की कैद में न जाने किस हाल में होंगे कैसे में मेरा घर पे रहना ठीक होगा नहीं भाबी नहीं मुझे जाना होगा एक मिशन पर और मेरा मिशन है दुश्मन की कैद से राम भया को आजाद करवाना आपके सुहक को वापस लाना आपकी कोक में पल रहा बच्चे अपने पिता की गोद में ही आग खोलेगा भाबी यह मेरा वच्छा ने आपसे अपना ख्याल रखना मैं कहा गया हूं आप किसी को नहीं बताना आपको मेरी कसम कि अधिव ने क्या किया से तुमने क्या की कि क्या सोच रहे हो कभी-कभी खाना भी खाया करो साइं आजकर किर्केट की खबरों में मज़ा ही नहीं आ रहा है वह इसलिए साइं के हिंदुस्तान की टीम ने केल रही है अरे मज़ा तो तब आता है जब हिंदुस्तान और पाकिस्तान की टक्कर होती है सलमान साइं जरा सोचो क्या आलम होगा जब रावल पिंडी एक्सप तेंद्रुकर ने अपना बल्ला टिकाया स्टेडियम में सनाटा दिलों की धड़कने तेज शौए बगतने सो मिल्की रफ्तार से गेंद फेकने के लिए दौर लगाई उद्या सचिन तेंद्रुकर ने गेंद पर नजरे जमाई शौए बगतने गेंद फैकी और सचिन ने अच्छा हो अगर शौएब और सचिन एक ही टीम में खेलें तो दुनिया की कोई टीम हमें नहीं हरा सकती सुभान अल्ला दिल की बात कह दी साहीं है आगए मुपत कोर साहीं अब बना जरा दो चर ग्लास लसी असलाम अलेकूम हुजूर साईं ओ वालेकम असलाम क्यों साई मिया खुश्मिजाज क्या बाते ओरी थी हुजूर साहीं बड़े पते की बात कहीं सब्सक्राइब आज अच्छा जरा हम भी तो सुनें क्या कहा ऐसा है साहीं कि आज कल किर्क अगर सचिन तेंदुलकर और श्वायबक्तर एक ही टीम से खेलें तो दुनिया की कोई टीम हमें हारा नहीं सकते हमारे दुश्मन हिंदोस्तान के साथ खेलने की बात करता है कहीं तु वहीं का तो नहीं नहीं जनाम याद है आपको मैंने आपसे कहा था कि मैं दुश्मन को मारूंगा याद है आपको अरे हां याद है एक दुश्मन है उससे आर्मी हस्पिटल ले जा रहा हूं रूटीन चे क्या देख रहा बे जा मार उसे वे जा ना कि ओए मार जरा हम भी तमाशा देखें कैसे मारता तू दुश्मन को तू क्या मारेगा दुश्मन को तू खुद ही धेर हो गया बोल रहा था दुश्मन को मारूंगा ये करूंगा वो करूंगा तो जा अपना काम कर रहा है चल ओए विठाए नो अंदर हरा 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 हर दो पर दो दो डूर दो दो हरा हरा हर दो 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 धट कर दो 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 और दो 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 ये अाँ बहुश्मन को अज़्ड़ बाइया जलमान चल सेट बुला रहे हैं आरी जलमान हां चले में तुम्हें पीर बाबा के मजार पर ले चलती हो कहते हैं वहां जो भी मन्नत मांगता है वो पूरी होती है अच्छा हां पीर बाबा मेरी भावी को दियावा वचन पूरा करवा दो मेरे भाई को अजाद करवा दो पीर बाबा आपका बहुत बहुत शुक्रिया जो आपने मुझे सल्मान का प्यार दिया कि क्या मांगा सल्मान तुम बतार तुमने क्या मांगा मुझे तो बिना मांगे ही सब कुछ मिल इस तुम बता तुमने क्या मांगा बस खुश्यां ही खुश्यां ओहो इश्क इश्क जरुब है बड़े शात हाँ ओड़े रात हो, तन हाई हो तिया सात हो तुम शम शम नाचुंगी तुम शम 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 नाचुंगी तेरा आचल हो, लड़का पागल हो, नैनों वाले तीदों से पिवाना तेरा घायल हो यहाँ, तचं चं चं आचूंगी, में चंचं आचूंगी एक हसी आई ना हो तेरी सूरत हो मैं तेरा सनम दीदार करूँ मैं तुझे को छोलू मैं सूस करूँ और नई यादा से त्यार करूँ तुशर माए मैं छेल तुझे पाहों में जानन मैं भर तुझे तो चमचम जा जुझे मैं숙म जुझे नचम जुझे मैं जुझे नचमा जुझे नचम जुझे टुझे पाह üzerine नचम करूँे एक शम्मा जरी हो दो चहरे हो एक तेरा हो एक मेरा हो एक शम्मा जरी हो दो चहरे हो एक तेरा हो एक मेरा हो धड़कन की सताए सासों की कर्म कुछ तेरी हो, कुछ मेरी हो दो साह मिले, एक हो जाए प्यार में दोड़ों हो जाए तो चम चम ना चूंगी, मैं चम चम ना चूंगी तो चम चम ना चूंगी, मैं चम चम ना चूंगी बरसात हो और रात हो तना आई हो तिरा साथ हो तेरा आचल हो लड़का पागल हो नैनों वाले तीरों से तीवाना तेरा गायल हो तो च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् कि यह क्या गुस्ताखी हो रही है हिंदुस्तानी मेजर को कुट्टों का खाना खिलाया जा रहा है अरे आज दिन को दावत करवानी चाहिए बर्यानी कबाब दंपक्त मुर्गा आज यशन का दिन है ना फते का दिन फते का जानते हो मेजर रम हमारे जांबाद जिहादियों ने कश्मीर की असेंबली दिली की पार्लिमेंट और कलकटा की अमबैसी के बाद मजभी आग भेलाकर दहशत और खौफ से हिंदुस्तान की सियासत की चड़ें हिलाकर रखती हैं अब वो दिन दूर नहीं है मेजर राम जिस दिन हम जामा मस्जित की दहलीज पर खड़े होकर लाल किले पर फैराते हुए हरे छंडे को सलाम करेंगे इंशाल्ला है तब्रेश तू तो पूरा मुझे शेक चिली लगता है रहे जानता है शेक चिली किसे कहते हैं जो दिन भर चार पाई पर लेटे लेटे खाब देखा करता है और तू खड़े खड़े खाब देख रहा है कभी जामा मस्जित पर नमाज पढ़ने का तो कभी लाल के लिए पर हरा जंडा फैराने का अरे तू अपनी कैद में एक आम हिंदुस्तानी सिपाही को तो खौफजदा करना सका पूरे हिंदुस्तान को क्या खौफजदा करेगा और जिस मुल्क की बुनियाद को तू हिलाने की बात कर रहा ना याद रख तेरे मुल्क पाकिस्तान की बुनियाद उसी हिंदुस्तान पर खड़िये अरे शुक्रिया अदाकर हिंदुस्तान का जिसने तुम्हें खड़े होने के लिए जमीन दी खमोश चलो मत बहुत हो गया तेरे एक खौफ आतंक और जेहाद का रोना धोना अरे खैरात में मिली इस जमीन पर अपने मालिक को याद करके अमनोचैंसे रहना सीख और यह मत भूल कि जो जमीन देना जानते हैं वो जमीन लेने की हिम्मत भी रखते हैं और जिस दिन ऐसा हो गया ना उस दिन तेरे मुल्क का दुनिया के नक्षे से नाम और निशान मिट जाएगा जैराम जी की रुकसार क्या बात है रुकसार आज एक खत लौट आया किसका खत सल्मान हम जब लंडन में पढ़ते थे तो हमारे कॉलेज में एक दिन एक लड़का हमें खूर खूर के देखने लगा फिर वो हमारे तरफ पढ़ने लगा देखा तो उसके आखों में आसू थे बहुत हैरानी हुई ह में वो बोला मेरा नाम अरजुन है हमने न चाते हुए भी उसे हमारा नाम बता दिया फिर वो फूर फूर के रोने लगा और बोला तीन मेहने पहले मेरी छोटी बेहन की देख कैंसर से हो गई कहने लगा आपकी सुरत मेरी बेहन से बहुत मिलती है क्या आप मेरी बेहन बनोगी आज राखी का दिन है मुझे राखी बंदोगी और हमने उसके कलाई पे राखी बंदी कुछ दिनों बाद वो हिंदुस्तान चला गया और हम पाकिस्तान आ गए हर साल इंडिया हम उसे रा राखी भेशते रहे और उसकी दुआउं फराखत आता रहा मगर आज हमारी भेजी वे राखी वाला खत लौट आया उस पर किसी ने लिखा था कुछ ही दिन हुए आरजुन हिंदू मुसल्मानों के दंगों में मारा क्या इसा क्यों होता है सल्मान लोग मजब के नाम पर इंसालियत का गत्र क्यों करते हैं क्यों मेजर राम आपकी तरह हम भी एक फौजी हैं और एक फौजी के जजबे को अच्छी तरह समझते हैं और हम चाहते हैं कि आप अपने मुल्क वापस लौट जाएं इस महरवानी की वज़े हम दर्दी कि हम फौजी कि अपना घर और घर वालों को छोड़ कर जंगलों पहारों बर्फों और रेगिस्तानों में अपनी जान हतेली पर रखकर सारी जिन्दगी गुजार देते हैं उसके एवज में हमें मिलता क्या है दस बीस पच्चेस अजार रुपए और सर पे मन राती हुई मौत आज से आप हमारे कैदी नहीं दोस्त हैं और अब हम दस बीस पच्चेस अजार रुपएं की बात नहीं करेंगे लाखों डॉलर्स की बात करेंगे आप बताएए कि आपको कितने डॉलर्स इस मुलक में चाहिए और इसके लिए मुझे क्या करना होगा आपको कुछ नि करना होगा जो करना होगा हम करेंगे आप सिरफ पाकिस्तानी एजेंट बनकर हिंदुस्तानी फौज में काम करते रहें और अपनी फौज की खुफिया जानकारी हमें देते रहें इससे क्या होगा सर्ब इससे हम तु सर मेरी भी आपसे गोजारिश है कि यह आप अपनी सारी पाकस्तानी फौज की और सारे पाकस्तानी आवाम की एक लिस्ट बनाईएगा और उन सबसे पूछिए कि अपने मुल्क के साथ गद्दारी करने के लिए कितनी डॉलर चाहिए इनले ना किया बगक्ते हो मेजर वो समथ हुए जर कि आपने अपनी बात कहीं मैंने शांती से सुनि अब मैं अपनी बात कर रहा हूं आप शांती से अब पमें अ और जब आपकी लिस्ट बन जायां है तो मुछे दीजेगा मैं उसे हिंदुस्तान के राश्पती और प्रधानमंत्री साहब के पास बेचूंगा और आपसे वादा करता हूं सर कि जितने डॉलर्स आप मांगेंगे उससे दुगने आपको मिल जाएंगे लेकिन आपको पाकिस्तान का नाम बदल कर हिंदुस्तान रखना पड़ेगा किस सोच में पढ़ गए सर बोलिये है हमत लगाते हैं दाओं सोच कर बताईएगा जाए राम जी की वाँ मेजर वाँ हमारा विदेश मंत्राले पाकिस्तान हाई कमीशन से लगातार टच में है उम्मीद है कि बहुत ही जल्द कोई पॉजिटिव खबर आएगी बेटे आप विल्कुल घबराएए मत खबराना तो उन लोगों को चाहिए अंकल जिनकी लंका पर राम के कदम पढ़ चुके हैं कि मुझे पुरा विश्वास है मेरे राम चलते वापस लाट आएंगे दैट्स लाइक सोल्जर्स वाइफ चलती वांगे नमस्त्री जनाब आपने मुझे याद किया यह जनरल साब का लेटर आया है मेजर राम की हमारे हां मावजूद्गी के मालूमात करना चाहते हैं और यह इंडियन गौर्मेंट की उस अर्जी की कौपी है जिसमें उन्होंने मेजर राम की रियाही की मांग की है यहां पर किसी की अर्जी नहीं हमारी मर्जी चलती है मेरे भाई फजल बेग की लाश के साथ साथ पचास जिहादियों की लाशे गिराई है उस मेजर राम ने उसे तो हर हाल में मरना है जिनाव हर हाल में अदब मेजर राम की रिहाई तो मेरी मौत के बाद ही हो सकती है और मैं ऐसा होने नहीं दूगा आदाब हुजूर आदाब रमजान मिया हमें आने में बहुत देर हो गई आज अरे हां रुकसार विटिया ने खाना खा लिया नहीं हुजूर सूपी के सो गई और कहने लगे अब तो अब्बू के साथ सुभई ब्रेक्वास्ट करूंगे ब्रिक्फास्ट रमजान मियां जी हुजूर जड़ा इधर तो आईए आगया हुजूर सुनिये सुनाइए जड़ा कान तो इधर लाइए रुक्सार! ब्र्क्सार स्ट्र dużतो यह पिर्ण वोर्नीज प्र्क्सार्याा आखी वानि व्मोर्नीज. आज हमने आपके लिए आज हमने आपके लिए स्पेशल प्रेक्पस्ट बनाया है आज हमने आपके लिए स्पेशल प्रेक्पस्ट बनाया है दावत है हल्कों को बूल कहें क्या क्या बनाया है चलिए तश्रीफ तो रखिये चलिए तश्रीफ तो रखिये मुहबबद की कुर्सी पर थेक्पस्ट सजाया है खुशियों की पीपल पर ये प्यार की प्लेट है इसमे ताजा ताजा आउमलेट है दोस्ते लगाया है मत्धन जज़बातों का एहजाम करते हैं हम माँ की ज़बातों का आज हमने आके लिए स्पेशल प्रिक्पस बनाया है शुक्रिया का हुदूर एहसान परमाया है मारी भेश्च का पात थैक ममता के इस गलास में ममता के इस गलास में गरम गरम है दूर जैन अमन के जार में फ्रेश फ्रेश है जूस उतरत के पाहों से हम फ्रूट्स लेकर आए हैं गुल्शन से वफाओं के हम पूल चुन कर लाए हैं आए है करम है लाँ रा ये करम है लाँ का आए है की जिए LALALALALALALALALALALALALALA अजी जिसमिल्ला कीजिये अबू आज हम बहुत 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 खुश हैं और हम आपसे एक बहुत बहुत खुशी की बात केना चाहते हैं हम बहुत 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 खुश हैं और हम आपसे बहुत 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 खुशी की बात कहना चाहते हैं हुजूर हां हक्स आपका पून है ओ अधाब कि जी हुजूर कि जी ओके सर मैं अभी हाजर होता हूँ बेटा मैं एक जरूरी काम से जा रहा हूँ बाई असलाम वालेकम जनाब वालेकम असलाम आज के बदलते हुए सियसी हालात को मतनजर रखते हुए सवाल ये उड़ता है कि क्या हमारे मुलक के रद्गिद या दूर दरास के मुलकों में मुसल्मानों की मौचूदकी को बरदाश किया जा रहा है हमारा मकसद ना सरफ आज की वर्ड पॉलिसिस की मुखाल्फित करना है बलकि ये भी जताना है कि दुनिया के किसी भी कौने में मुसल्मानों के हालात में बेहतरी आए इसके लिए हमें चाहे कोई भी रास्ता अख्तियार करना पड़े परगेलियर सरफरास खान साहब हमें मालुम हुआ है कि ऐसे सरकारी खत के बारे में जो वज़े बन सकता है उस इंदुस्तानी मेजर की रिहाई का लेकिन हम ऐसा होने नहीं देंगे क्योंकि उसने हमारे बहुत जाबासों का खून किया है उसे मरना होगा यही अल्लह की मर्जी है लेकिन जनाब आर्मी के भी कुछ काईदे कानून बनाय गए है जिन पर हमें अमल करना पड़ता है काईदे फाज के लिए है और जन्ग जहाद हमारे लिए वैसे फाजी काईदों से हम पर खबर भी नहीं आपके काईदे और हमारा मकसद बले एक ही है मगर हमारे तरीके अलग अलग है तारीक गवा है कि जन्ग में हमेशा आपने अपने तरीकों पर चल कर दोश्मन से श्कास तिपाई है जन्ग में फते सिरफ बारूद और फाजी लश्कर से ही नहीं मिलती फते मिलती है जहाद से जहाद क्या है मज़ब की बंदूक में नफरत का बारूद और इस बारूद को हमने हिंदुस्तान के चपे चपे पर बिचा दिया है और इस काम को वहाँ बैठे हमारे ये वफदार लोग बड़ी काम्याबी के साथ अंजान दे रहे है ऐसा सोचना गलत है जनाब बेखबर हैं शयद आप इस हकीकत से कि हिंदुस्तान का मुसल्मान वतन परस्त है वो अपनी जान दे सकता है लेकिन अपने वतन के साथ गद्दारी नहीं कर सकता माना कि हिंदुस्तान का मुसल्मान वतन परस्त है और करते रहेंगे इन्शालला मैदान जंग में दुश्मन के सामने सीना ठान कर उसे धूल चिटाने का होसला हम भी रखते हैं जनाब मगर हुजूर जिहाद की आर में मजभ को बदनाम करके हजारों बे गुनाहों का खून बहाना मकसद नहीं है हमारा मकसद आप सिर्फ वो करेंगी जो हम चाहते हैं और हम यह चाहते हैं कि आप इस पर दस्तखत करें मगर इसमें तो लिखा हुआ है कि हंदुस्तान का मेजर राम हमारे केम्प में माजूद नहीं है यह गलत है जनाब मैं इस पर दस्तखत नहीं करूँगा क्यों नहीं करेंगे इसलिए जनाब के मेजर राम हमारे केम्प में मौजूद है और मैं अपने सीनियर्स को गलत रिपोर्ट नहीं दे सकता दस्तखत तो आप करेंगे परगेडियर सहब फर्ज और सच्चाई की खातिर अगर मेरा सर भी कट जाए तो कोई गम नहीं लेकिन मैं इस पर दस्तखत नहीं करूँगा इजाज़त चाहता हूँ अल्लाहफिस लुक जाब अर्गेडियर्स अपने सीनियर्स से तुमिलते जाओ तश्रीफ लाइए जनरल चांद खान साहब हमें पता चला है वह इंडियन मेजर राम आपके कैम्प में है अभी आपको मुझे कोई रिपोर्ट देने की ज़रूत नहीं है कि सरकार को क्या जवाब देना है हम जानते हैं आप जा सकते हैं यूमे को येस सर अल्लाहाफिज चनल सहब अल्लाहाफिज कि तबरेश कि तुम अपना इंटकाम पूरा करो कि आजाद करतो उसे जिंदगी से हमेशा हमेशा के लिए अब शुक्रिया जनाप अब मेरे मरूम भाई फसल भेकी रूख को स्कौन मिलेगा शुक्रिया जनाप अब उसे बचालो साइं सलमान अच्छा रड़कार साइं अब कि अल्ला हुआ क्वर अल्ला हुआ है अल्ला हुआ हुआ है कौन है तू जी सलमान चूट बोलता है काफिर जी नहीं तब रेज़ अंटर लाओ आखरी मौका दे रहा हूं जनाब के सामने सच सच बता दे कोन है तू नहीं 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 इसे माफ कर दीजिए ये बेकसूर है माजूम है बिन माबाप का बच्चा है अड़ जाएं ये काफर पाकिस्तानी नहीं हो सकता है हमारी नजर कभी दोखा नहीं खा सकती नहीं सामन यह पाकिस्तानी भी है और नेक मुसल्मान मुसल्मान है अभी पता चल जाएगा कि तबरेज जनाब कि जमाल जनाब इसकी सलवार उतारो और मौइना करो जनाब इसका तो खत्ना बच्पन में किया गया है हो गई तसली मौइना मुकमल हो गया तो सलवार चड़ा लू जनाब वा जनाब वा क्या खूब तरीका है एक मुसल्मान की पहचान का वा मैं आपसे पूछता हूं आपसे और आपसे भी जनाब कि आप सबने तो अल्ला ताला के फजल से सच्चे मुसल्मान के घर जनम लिया है लेकिन की आपको अपने मुसल्मान होने का सबूत इस तरह गप्ड़े उतरवा करदेना पड़ा है क्या सच्चा मुसल्मान अल्ला का बनाया वह बंदा नहीं हैurdकि इनसानी हाथों कि पहचान का अगर यही तरीका है तो अल्ला माफ करें इंसान पैदा तो हिंदू होता है सिर्फ इंसानी हाथों की कारिगरी उसे मुस्मान बना देती है ले जाओ इसको स्थाख को शुकुरिया साइजनाब अल्लाहाफिज चलो तबरेश इसकी कोई भी हरकत से पता चले कि यगद्दार है हजारों कोलियां इसकी सीड़े में ताक देना अदाब जनाब जनाब पता ने क्यों मुझे इस लड़के पे बहुत शक है आपको किस पर शक है तबरेश मियाँ? वही सल्मान जनाब जिसे कल सरे आम आपने बेज़द किया था ये अच्छी बात नहीं है तबरेश मियाँ पता नहीं क्यों जनाब जो वो दिखता है वो है नहीं हमारा ख्याल है वो नहायत ही शरीफ लड़का है शायद आप उसकी तरफदारी इसलिए कर रहे हैं क्योंकि वो आपकी बेटी रुक्सार के खामोश तबरेश मियां हमारी बेटी की जिम्मेदारी हमारी है हम उसके बाप हैं आप अपनी हद के दाएरे में रहकर अदब से बात कीजिए मैं आपको अपना समझ कर आगाहा कर रहा हूं जनाब आप एक अंजान लड़के को शैय दे रहे हैं उसकी तरफदारी कर रहे हैं कि माफ कीजिए ब्रिगेडियर साब एक दिन बहुत सारे सवाल उठ सकते हैं और उन तमाम सवालों के जवाब देने पर सकते आपको कि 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 सल्मान से मिलने गई थी जी अबू आज के बाद कि तुम सल्मान से नहीं मिलोगी मगर अबू हम जानते हैं कि तुम सल्मान को चाहती हो मगर हकीकत यह है कि तुम सिर्फ सल्मान का सोचती हो और हम जमाने का जमाने का हमारी जिंदेगी पे कोई हक नहीं अपू और आप तो जानते हैं सल्मान ने अपनी चान पे खेल कर हमें मौत के मुझसे बचाया था व उसके आहसान को प्यार समझ बेठी हो तुम प्यार किसी आहसान का मौताज नहीं होता हम में सलमान से दिली महपत है हमें कि यकीन है कि तुम्हारी महबबत उसकी आइसान के जरों से फूट कर निकली है। लेकिन उसे महबबत नहीं कहते हैं। कहां सलमान कहां तुम? उसके ऐसानों का बदला तो और कही तरीकों से चुकाया जा सकता है उसने तो हमसे कभी अपने ऐसान का सिक्र तक नहीं किया यही तो उसकी चाल है तुम्हें महबबत के चाल में फसा रहा है बड़े घर की लड़की के साथ रिष्टा जोड़ना चाता है नहीं अबू नहीं हम आपको कैसे यकिन दिलाएं कि वह एक नीक इंसान है वह हमसे बहुत महपत करता है तुम अभी बच्ची हो तुम्हारी उमर कच्ची है तुम्हारी सोच कच्ची है हम यह रिष्टा कबूल नहीं कर सकते नहीं अबू हमारी सोच पर रोक मत लगाए कि कसम अल्ला की हम सल्मान के बिना नहीं जी सकते हम अपनी जान देंगे हम तुम्हारे इस सिलूक से बहुत शर्मंदा हैं तुमने हमारी तोहिन की है तो क्या तुमने फैसला कर लिया है कि सल्मान के बगार तुम जी नहीं सकती अब तुम्हारी जिन्दगी में हमारी कोई जगए नहीं रही प्लीज अबू ऐसा मत कहिए ऐसा न कहिए तो क्या कहिए अब तुम्हें हम दोनों में से एक को चुनना पड़ेगा हमें या सल्मान को तुम्हारी खामोशी बताती है कि तुम सल्मान को ही चुनोगी बोलो चुनोगी न सल्मान को जी लेट्स लाइक माई डार्लिंग डार्टर हमें तुम पर नाज है रुकसार हमें सल्मान कुबूल है ओज मेरे अंगन मेरा प्यारे ओयारे दिल जिसको चाहवो दिल दारे ओयारे मेरा सूना सजन हाई सूना सजन हो मेरा सूना सजन घर आया मेरा सूना सजन घर आया एद हो गई मेरे मुझ चांद नजर आ गया मुबारका, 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 मुबारका मेरा सूना सजन घर आया मुबारका, मुबारका मुबारका, मुबारका मुबारका, मुबारका मुबारका, मुबारका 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 कैसा चादू कर दिया तुनिंचा दू कर बेमाद मेरा सोड़ा वे मेरा सोड़ा कैसा चादू कर दिया तुनिंचा दू कर बेमाद मैं दीवानी हो गई मेरे जान हुई बेजा मेरा सोना सजन, हाँ मेरा सोना सजन, मेरा सोना सजन घर आया एद हो गई मेरी मुझे चांद नजर आ गया मुबार्का, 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 मुबार्का मेरा सोना सजन, मेरा सोना हो मेरा सोना सजन, मेरा सोना दिल मचली तेरे संग दहने को रहने को दिल मचली तेरे संग दहने को रहने को प्यार वाली प्यारी बाते करने को आज कली के मन की कली आखिल गई रे मेरा सोणा वे मेरा सोणा आज कली के मन की कली आखिल गई रे जागे मेरे नसीब सारे खुशियां मिल गई रे मेरा सोणा सजन घर आया इत हो गई मेरे मुझे चांद नजर आ गया मुबारका, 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 मुबारका मेरा सोना, मेरा सोना मुबारका, मुबारका, मुबारका मुबारका, मुबारका, मुबारका बहुत खुश लग रही हो? Yes, very very happy. चलो, बस अभी मेरे साथ चलो. बात क्या है? सलमान, हमारे अब्बू हमसे बहुत प्यार करते हैं, लेकिन कल रात को उन्होंने हमारी चान ही निकाल दी. क्यों? अब्बू हमसे प्यार कम और किसी घैर से ज्यादा प्यार करने लगे हैं. अरे, इस बुढ़ापे में क्या दूसरी शादी कर रहे हैं? ची-ची-ची-ची, कितना गंदा मजाग करते हो अरे, वो गैर जिसे अबु हमसे ज्यादा महबत करने लगे हैं, वो तुम हो क्या? हाँ, और वो हमारा हाथ, तुमारे हाथ में देना चाहते हैं क्या हो, सल्मान? खुश होने के बज़ए तुमने मूदर फेर लिया? यह मुम्किन नहीं है, ऐसा नहीं हो सकता क्या मुम्किन नहीं है, क्या नहीं हो सकता? तुम सच नहीं जानते, रुकसार तो बताओ ना, सच क्या है? मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ इसलिए तुमसे कुछ नहीं चुपाऊंगा रुकसार तो बताते क्यों नहीं बताओ बताओ ना मैं एक हिंदुस्तानी हूँ और चोरी से सरहत पार करके आया हूँ अपने भाई मेजर राम को तुम्हारे अब्बु की कैद से आजाद करवाने आया हूँ जिन्हें जेहादी धोके से किड्नैप करके यहां ले आये हैं अपनी मा जैसी भावी की खातिर आया हूँ उनकी कोक में पल रहे बच्चे की खातिर आया हूँ तुम्हें एक हिंदुस्तानी हो में जे राम के भाई हो एक हिंदु हो पैदा होने से लेकर अपनी आखरी सांस तक मैं एक हिंदुस्तानी हूँ और हिंदुस्तानी ही रहूंगा लेकिन यह भी एक सच है रुकसार कि मैंने तुम्हारी ही तरह एक नेक मुसल्मान के घर जनम लिया है जूट में छूट बोल रहे हो तुम नहीं रुकसार यह सच है मैं बहुत छोटा था जब मजभी आग की लपेट में मेरे अब्बू और अम्मी मारे गए अब्बू राम भया के घर में मुलाजिम थे फरिष्टे रहते हैं उस घर में वहां मुझे छोटे भाई का दर्जा दिया गया बच्पन से ही मेरे मजभब को इज़त से देखा गया और एक अच्छे मुसल्मान की तरह उस घर में मैंने परवरिश पाई लेकिन राम भया और भावी का प्यार मेरे लिए हर धर्म और मजभब से बढ़कर हैं लेकिन शायद तुम इसका अंजाम नहीं जान दे शायद मौत एक हिंदुस्तानी और एक सच्छा मुसल्मान होने पर मुझे नाज है लेकिन राम भया के लिए जान देना मेरे लिए फक लुझे लिए विए कर दोना हुआ हुआ। हराम खूर गदार यह कैसा खौप था सल्मान को सलामत रखना मेरे अल्ला सलामत रखना अबू क्या बात है पेटा हम जानते हैं अबू मगर फिर भी जानना चाहते हैं आप हमसे कितनी महबत करते हैं रुकसार बेटे तुम नन्नी सी थी तुम्हारी माने मरने से पहले तुम्हें हमारे हाथों में सोपा और कहा हमारी रुकसार को हमेशा मा की नजर से देखना तब से आज तक हमने तुम्हें बाप बन कर पाला तो जरूर है लेकिन देखा हमेशा मा की नजर से तुम्हारी हर छोटी से छोटी खुशी को भी हमने अपनी बड़ी से बड़ी खुशी समझा है के अबुक क्या आप हमें अपने फस्फ और वतन से भी ज्यादा महबण करते हैं वतन हमारी शान है पशर हमारी आन है और लुकसार बेटे तो हमारी जान है यह क्या अब्बू वतन फर्स और फिर हम इसका मतलब हमारा नंबर तो तीसरा हो गया ना वतन और फर्स से ज्यादा हमारे लिए कोई एहमियत नहीं रखता अच्छा अगर कभी आपको वतन फर्स और हम में से किसी एक को चुनना पड़ जाए तो अब्बू अगर कभी जाने अंजाने में हम आपके फर्स और वतन की बीच आ जाएं तब आप क्या करेंगे तो तो हम तुम्हें गोली मार देंगे अब्बू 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 हुजूर् तब्रेश बेक साफ तश्रीफ लाएं है कि अधाब जनाब अधाब कहिए तब्रेश साफ सुपह सुपह कैसे आना हुआ कल 14 जुलाई जनाब और पड़सो पंद्रा उस हिंदस्तानी मेजर राम की जिन्दगी का आखरी देश जब मैं उसकी गर्दन उसके धर से अलग करूँगा ना जनाब तब मेरे मारूम भाई फजल बे की रूख को स्कून मिलेगा लेकिन तबरेज मिया इंसानियत का तकाज़ा है कि फैसला तो हो चुका है बरिगेडियर साहब और ये फैसला मेरा नहीं है ये फैसला आला हजूर फरहाद नहीं है जनाब कि राम की मौत से पहले कल रात हम उसकी मौत का जशन मनाएंगे बस उसमें शरीक होने के लिए आपको दावद देने आया हो जनाब यह नहीं कि मैं ऐसे जशन में शरीक नहीं हो सकता कि आप तश्रीफ ले जाएं कि ऑव बटे अबू यह किसकी बात कर रहे थे बेटे है एक ज्याबाज हिंदुस्तानी सिपाही जो हमारी कैद में है लेकिन अब्बू प्रिजनर ओफ वार के साथ तो ऐसा नहीं करते हैं तो फेर यह उसे मारने की बात क्यों कर रहे थे वह प्रिजनर ओफ वार नहीं है बेटी उसे तवरेजबेग ने सरहद पार से अपने मुल्क का वाफादार सिपाही है हमने उसे बचाने की बहुत कोशिश की लेकिन हमारे सीनियर ओफिसर्स ने हमें मजबूर कर दिया कि बेटे कभी-कभी हमारा दिल करता है कि ऐसे वतन परस्त को हम सलाम करें अबू जिसे आपका दिल सलाम करना चाहे क्या हम उन्हें सलाम कर सकते हैं कि कई रोज से देख रहा हूं ना तू बराबर खाना खाता है और ना चैन से सोता है तेरा चेहरा बता रहा है कि अपने सीने में कोई गहरा राज चिपाए बैठा है कि क्या बात है सलमान कि मुझे नहीं बताएगा अरे यसा तेरे भाई जैसा है भाई से परता कैसा है हाँ साइन मैं आपसे कुछ नहीं चुपाऊंगा है सब कुछ बता दूंगा आपको तब रेज बेग कहा है मेजर राम हमने उसे दूसरी जगा शिफ्ट कर दिया शिफ्ट कर दिया जे लेकिन हमने तो इसकी इजाज़त नहीं दी उसके लिए आपकी इजाज़त की जुरूरत नहीं है ब्रिगेडियर साहब चलो बैठ अब कराद अब अल्ला तुझे कभी मुआप नहीं करेगा आप ही बताइए मुझे साही अब मैं क्या करूं कैसे पहुंचू राम भाया तक बहुत अकेला बहुत कमजोर महसूस कर रहा हूं अपने आपको मैं तू अकेला कहां है ये साही है न तेरे साथ और जिस मकसद से तू यहां आया है तेरा वो मकसद जरूर पूरा होगा इंश आल्ला हुआ विए आज हम फैसला करके आये हैं और हमारा आ फैसला तुम हो आमीन सुम्मा आमीन महुबत जिसके साथ है समझ लो अल्लाह उसके साथ है तुम्हारे भाई को आजाद होने से हैं कोई नहीं रोव सकता सलमान लेकिन एक प्रॉब्लम है अब्रिस ने राम अजमिल पहार की गुफा में शिफ्ट कर दिया है मगर उस जगह तब्रेज बेग और उनके आदमियों का सख्त पैरा है आज रात हमें हर हाल में तब्रेज बेग को वहां से हटाना होगा ये काम तो साइं करेगा इंशाला आदाब हुजूर साइं अदाब अरे साइं खुश म दावा देने आया है इंशाला हम जरूर आएंगे मुझे माफ करना मैं मैं अपने देल के हाथों मश्वूर हूं अब सल्मान ही मेरी जिन्दगी है आज मैं ये घर चोड़के जा रही हूं फिर कभी लोटके आओंगी या नहीं अला चाने अब्बू के बहुत यादा है कि मैं अला आफे जमी अला आफे जमी अला आफे आफे भाइ राम भाया चलिये चलो बहीया ये रुकसार है आदा भायजान जीते रहो चलिये भाया यहीं कहीं होने चाहिए चलो सनी लगता है इन लोगों को पता चल गया हिंदुसान की सरध्यां से थोड़ी दूरे भायजान मैं अबू के साध्यां पर कई बार आई हो तुम रुक्सार को ले गया है सनत्यों मैं लोगों को ठेकाने लगाता हूँ नहीं भाया हम दोने इने ठेकाने लगाएंगे यह जजबाती होने का वक्त नहीं है सनी तेरा शेर भाई अबाजाद यह दो चंद गीड़न मैं पूरी के पूरी पाकिस्तानी फौज पर भारी पढ़ूँगा तुम निकलो यहां से झालो यहां यहां वजबाद लोगा हूँ! कर, कि एस रथ कि एस बीधा! के वे जूएury च एस बीधन से विधन एफी? कि एफ दूए buenos था गा en में में एफ जैँ! अजए बार्ट! मैं तुझे जिन्दा नहीं छोड़ूँगा राम मैं तेरी मौत बनकर आया हूँ राम अगर मैं चाहता तो तुझे जान से मार डालता लेकिन तेरे मूझ से दो बार राम का नाम निकला है तु मरता तो जन्नत में चला जाता और उस पाग परवर्दिगार ने तो तेरे लिए जहनुम में भी जगए नहीं बनाई है तेरी सबसे बड़ी सजा यही है कि अब जब जब तू लंगड़ाएगा तुझे राम याद आएगा आप यालोट और मजे हिंदुस्तान की सरत का रास्था बता और होण हुआ हुआ है हुआ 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 है हुआ हुआ पुझे बॉइस अब भी खबर मिली है एक अदमी सफेज जंडा लिए अले उसी की तरह आ रहा है बॉइस गेट अलर्ट अज़र राम ज़र राम सोर्ट डोंट शूट्ट बॉइस एडीस को हेल्प हिम सर कम मेजर राम तुम्हें सही सलामत देकर हमें बहुत खुशी हो रही है मेजर राम थैंक यू सर क्या मेरा छोटा भाई वे रुक सार यहां पहुच चुके हैं नहीं यहां तो कोई नहीं आया लेकिन सर उने तुम उससे पहले यहां पहुच जाना चाहिए था सर प्लीज आसपास के पॉइंच पर पता कीजिए सर कहीं ऐसा तो नहीं कि वो लोग किसी और जगे पहुच गयां सीमा पर होने वाली हर हरकत पर नदर है हमारी यहां से पचास मेल दूर तक किसी की आने की खबर नहीं है हमारे पास तब तब तो मुझे वापस जाना होगा सर रुख जाओ मेजर राम तुम वापस नहीं जा सकते नहीं सर मुझे जाना ही होगा सर उन बच्चों ने अपनी जिंदकी खत्रे में डालका मुझे उन जालिमों की गरफ से आजाद करा your सर अगर मेरे जीते जी उन्हे कुछ हो गया तो मेरे जीने का कोई मकसद नहीं होगा प्लीज सर दो तुम वापस नहीं जाओगे मैं तुम्हें इजादत नहीं दे सकता तुम्हें आर्मी के कानून के मताबिक टी ब्रीफिंग के लिए जाना होगा क्योंकि आर्मी को जब तक ये यकीन ना हो जाए कि तुमने दुश्मन को कोई इन्फरमेशन तो नहीं पहुचाई क्या कोई रास तो नहीं बता है मैं अपनी जान दे सकता हूं सर लेकिन अपने देश के साथ गद्धारी नहीं कर सकता है तुम कहीं नहीं जाओगी अगर जाओगे तो सिर्फ टी ब्रीफिंग के लिए नई सर आज मुझे मत रोके सर आज मुझे जाने दीजे उन मासूम बच्चों के उपर दया कीजे सर सर एक बार मुझे उन दोनों को यहां पे ले आने दीचे इसके बाद आप मुझे पासी लगा दीजे मुझे मंजूर मेजर राम को केम्प में ले आएए लड़की अपने नेक पाप के माथे पर बदनामी का दाग मुलक और काम के साथ खद्दारी ऐसी खिनानी और सलील हरकत कैसे की तुने कैसे भूल गई के हम तुम जज़ खद्दारों को मौत से कम सजा नहीं देते हम प्यार करने वाले मौत से नहीं डरते और दिल महबत करने से पहले किसी की इजाज़त नहीं लेता क्यूंकि महबत का जज़बा अल्ला ने पैदा किया है किसी इनसान ने नहीं महबत का कोई मजब नहीं होता ना कोई सरहद होती है ना कोई वतन हम जानते हैं हम आपके नजरों में गुनगार हैं लेकिन यही गुना हमारे लिए इबादत है महबत ने तुझे अंदा कर दिया है लड़की दुश्मन मुल्ट से है वे इस लड़के ने अपने मकसद के लिए थोके से तुझे अपनी महबत के जाल में परसा लिया है धोके और फरेब से तो मेरे भाई को किड्नैप किया था आपके लोगों ने अगर ये मर्द होते तो मैदाने जंग से लेकर आते मेरे भाई को अरे एक बार उसे अजाद करके तो देखा होता सारी मरदान की पतलून के रास्ते बेह निकलती खामोश बातमीज अदब से बात कर अदब से बात अदब से बात अदब के लाइक लोगों से की जाती है तुम जैसे लोगों से नहीं खामोश उस्ताफ चानता नहीं किसके हजूर में खड़ा है मेरे एक इशारे पर तो हजारों मात मर सकता है मेरा मकसद मेरे शेर भाई राम को आजाद करवाना था और मेरा मकसद पूरा हो गया अब हजारों क्या लाखों मौत मरना मेरे लिए फकर की बात है मरेगा तू मरेगा और तेरे साथ साथ तेरी महभूबा भी मरेगी तब ही आने वाली नसलें को ये नसीयत होगी कि मुलक और काम के साथ गद्दारी करने का क्या अंचाम होता है। आने वाली नसलें तंग दिलो दिमाग वाली नहीं बलके रोशन दिमाग नई सोच नया जज़बा और महबत का पैगाम लेकर आएंगी। और फिर उनके सामने हैवानियत नफरत खुटने टेक टेक कर दम तोड़ेगी। और पिर अल्ला की इस खूबसूरत दुन्या में महबत करने वालों को खुली हवा में चैन की सांस देना नसीब होगा। बख्वास है। अमन चैन खुली हवा महबत जजवा यह सब बख्वास है। हकिकत है तो सिरफ हमारा फैसला और हमारा फैसला है तुम दोनों घद्दारों की मौत। सुभान अल्ला जिसे आप मौत समझते हैं वह मौत नहीं मौत पर महबत की पते हैं। माना कि यह दोनों मौत की सजा के हगदार हैं। मगर सवाल यह पएदा होता है कि क्या इस साजिश के पीछे इन दोनों का हाथ था नहीं। जिस शातिर दिमाग ने चाल चली है वह दिमाग इस लाउंडे या लाउंडिया का नहीं। दरसल इस पूरी साजिश का सरपरस्त यह शक्स जनाब यह शक्स। तब लेज बेग अपनी जुबान को लगाम दे। जितने साल तेरी उम्र नहीं है उससे ज्यादा साल हमने वतन परस्ती में गुजार दिये हैं। अगर फिर से तुमने हमारी वतन परस्ती पर इल्जाम लगाने की जुर्रत की तो यही तेरी लाश किरा दूंगा। ब्रिगेडिया खान आपको अपनी सफाई में बोलने का मौका दिया जाएगा। अब ही उने बोलने दीजे। याद होगा आपको जनाब। उस हिंदोस्तानी मेजर की मजूदगी के मुतलिक खत पर इन्होंने दस खत करने से इंकार कर दिया था। वो हिंदोस्तानी मेजर जिसकी कैद हमारे मकसद के लिए हमारी फते थी। उस मेजर राम को चोरी चीपे रहा करवाकर ब्रिगेडियर खान ने हमारी फते को शिकरस्त में तबदील कर दिया। सिर्फ इसलिए कि वो उनकी बेटी के आशिक का बड़ा भाई है और उनका तिर पसीज गया। काकिर दिल तो एक बाप काई है न जनाब मगर दिमाग शैतान का पाया है ने डबलेज बेग। कितनी चालाकी से इन्हों ने अपनी बेटी समेथ उन दोनों भाईयों को हिंदोस्तानी सरहत तक कर रास्ता दिखाया। जनाब वो तो ठीक वक्त पर हमें साजिश का पता चल गया और यह दोनों पकड़े गए। मगर अफसोस वेजर राम हमारे हाथ से निकल गया। इनकी वज़ा से। अगर यह सच है पर के लियर तो यह कहरा आपकी जिन्दगी के तमाम अन्सूबों पर पड़ेगा। कैसा कहर। कैसे मन्सूबे जनाब। इसने कहा और आपने मान लिया। हमारे सीने में एक बाप का दिल जरूर है। लेकिन हमारी रगों में वतन परस्ती का खून दोड़ता है। हम जानते हैं। हमारी बेटी ने एक शर्म नाग गुना किया है। आपने तो उसे सिर्फ मौत की सजा दी है। अगर इससे भी बढ़कर कोई सजा होती तो हम उसे देते। आइम प्राउड आप यू अबू। जब बेटी नहीं थी हमारा वतन था। जब बेटी नहीं रहेगी तब भी हमारा वतन रहेगा। कोई भी रिष्टा कोई भी जजबा हमें हमारी वतन परस्ती और फर्ज से गुम्रा नहीं कर सकता। यह तुम अच्छी तरह से चानते हो बर्गेडियर। कोई भी जजबा हमें भी अपने फर्ज और रसूलों के रास्ते से नहीं बढ़का सकता। तो मैं याद होगा। अकील खान। हमारा चोटा भाई हमारा खुन। बहुत अजीज था हमें वो। जल्म इस मासूम लड़की के साथ हुआ है हुजूर। इसकी इज़त लूटी गई है। और इज़त लूटने वाला गुनेगार आपका चोटा भाई अकील है। परगेडिय सहाब अगर यह सच है तो कसम अल्ला की। हमारा इंसाफ आप हमेशा याद रखेंगे। मैंने कुछ ने किया। यह सब जूट है। मैं आपका चोटा भाई हूँ भाईजन। आप तो मुझे अपनी जान से स्याधा प्यार करते है। खुद अगले मुझे बाप कर दीजिए। मुझे बाप कर दीजिए। मत मांगो। जिंदगी की फीक मत मांगो। क्योंकि तुम्हें ये फीक नहीं मिल सकती। गुणा करने वाला सिर्फ गुनेगार होता है। वो न भाई होता है न बहन न बेटी न बेटी। हमने इसी जगे तुमारे सामने अपने हाथों से उसकी जिंदगी खत्म करती थी। क्योंकि उसने भी एक शरमनाक गुनाह किया था हो सकता है तबरेज बेग की दलील आपको जूठी लगती होगी हमें भी जूठी लगती है मगर एक शक एक खत्रमनाक सच की सुरत में हमारे सामने आकर खड़ा हो गया है और जो शक इसने हमारे जलु दिमाग मिठाल दिया है वो शक हटता क्यों नहीं है मिठता क्यों नहीं है आपके सर पर लगे इल्जाम को मिठाने के लिए आपको किसी इम्तिहान से गुसरना होगा बर्गेडियर किसी इम्तिहान से गुसरना होगा हमें हर इम्तिहान मन्जूर है जनाब लेकिन कोई भी इल्जाम नहीं तो फिर हमें भी मन्जूर है बर्गेडिया साहब फैसला आपने खुद ही कर लिया कल फजर की नमाज के बाद बर्गेडिया सर फरास खान अपनी वतन परस्ती का सबूत देंगे अपनी बेटी और इसके आशक को अपनी हाथों से गोली मार कर उन्हें मात की न्डीन सुला देंगे यही हमारा फैसला है और इसी फैसले की कामील होगी सर जब पाकिस्तान का जनम भी नहीं हुआ था तब श्रीगुरु गोविन सिंग जी ने अपने फर्ज और हिंदुस्तान की शान के लिए अपने बच्चों को कुर्बान कर दिया था जालिमों ने उन्हें दिवार में जिन्दा चुनवा दिया था आप भी हमारी मौत पर फ अदान भी हमारी मौत अपने दिया था दोगिन वार हिंद आदा चाहिए ए कर दू दिए्टी हएंदे भी हमारी मौत आप प्रीमौत आप अच्छाव़ और मौत आप जए लिए ने उनमसे एक फिर दिया मौत आफो आप एदान की अाब ऐग एक ताप दिया दeखिस्तान क अदा बबू अब तो हम तुम्हें लंबी उमर की दुआ भी नहीं दे सकते तुमने हमारे सारे खाब जला डाले रुकसार अब हमारे आंगन में ना कोई शैनाई बजेगी और ना ही कोई दुलन सजेगी बेटा तुम्हारी अम्मी जान से हमने वादा किया था कि हम हमेशा तुम्हें मा की नजर से देखेंगे लिकिन अच तुम्हें मा की नजर से देखकर हमारा कलेजा पुटा जा रहा है अल्ला की यही मर्जी है अब्बू अब्बू जब पहली बार हमने राम भायजान को सलाम किया तो उन्होंने अपना हाथ हमारे सर पर रखकर हमें दूआ दी तो ऐसा लगा जैसे वो हाथ उनका नहीं आपका था मुसल्मान होकर भी सल्मान अपने हिंदू भाई को बचाने पाकिस्तान चला आया अबू ये लोग हिंदू और मुसल्मान में नफरत का ऐसास क्यों पैदा करते हैं क्या ये सल्मान की तर नहीं सोच सकते अगर हिंदू मुसीबत में हो तो मुसल्मान अपनी जान कुर्बान कर दे अगर मुसल्मान मुसीबत में हो तो हिंदू अपनी जान कुर्बान कर दे कल हम इस दुन्या में नहीं होंगे अबू लेकिन हम खुश नसीब है कि ये जिन्दगी हमें आपने दी है ये जिन्दगी जो आपकी अमानत है कल हम आपको लोटा देंगे हमारी आपसे आखरी इलतिजा है अबू राम भाईजान को हमारा ये पैगाम जरू दीजेगा उनसे कहिएगा हर सरहद नफरत की बुन्याद पर रखी गई है सरहदों ने सिर्फ खून मांगा है सरहदों पर आज तक किसी ने भी महपत की फूल नहीं खिलाए अबू, आप और वो मिलकर उनसरहदों पर महपत की गुल्षन बसा दें रुक्साव अबू, हमने आपको हमारा खून मौफ किया आप इतनी राद के तक जाग रहे हैं है रमजान मिया, आज तो रात भी जाग रही है हुजूर, हमारी 32 अलाखों के पीछे है, कैसे सो जाएं हम, बेशक उसकी रगों में आपका खून बहरा है, लेकिन मैंने भी, मैंने भी इन कंदों पर उसे खेलाया है, मुझे याद है हुजूर, जब उत तालीम के सिरसले मे मिल्क से बाहर चली जाती थी, तो कितने दिन तक आप खाना पी ना भूल जाते थे, और कल जब इस दुनिया से चली जायेगी, तो कैसे जीएंगे हाँ हमुजूर। आप तो बहुत बड़े अफसर हैं हुजूर बहुत बड़े अफसर है बचा लीजिए उसे बचा लीजिए हुजूर उसे बचा लीजिए रमजान मियां वो उन लोगों की गुलेगार है जो कभी किसी को मुआप नहीं करते और मौत से कम सजा नहीं देते रुखसार बेटी ने आपके लिए खत भेजा है रुखसार बेटी ने रमजान चाचा हमारी आपसे एक इलतचा है हमारी अलमारी में हमारी अम्मी की शादी का जोड़ा है उसे हम तक पहुचवा दीजे अब उका हमेशा ख्याल रखीगा रमजान चाचा हमेशा के लिए अलाहाफस आपकी बेटी रुखसार दूखसार जाने अन्जाने अगर कभी हम आपके फर्स और वतन की बीच आजाएं, तो आप क्या करेंगे? तो हम तुम्हें गोली मार देंगे. तो लाइक माई पादर. I'm proud of your boo. लड़की, जिन्दगी दे सिवाए, तेरी कोई और तमन्ना है, ते बोल. मरने से पहले, मैं निकाह करना चाहती हूँ. मेरी आखरी सास निकलने तक, मेरे देश, हिंदुस्तान का नैशनल एंथम बजना चाहिए. मेरा सूणा वे, मेरा सूणा. मेरा सूणा वे, मेरा सूणा. मेरा सूणा वे, मेरा सूणा. मुबारिका, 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 मुबारिका. अल्ला हाफिज सल्मान अल्ला हाफिज रुकसार मेरे अल्ला मुझे मुझे मुआफ करना अल्ला हा रुकसार अल्ला हाफिज रुकसार अल्ला हाफिज सल्मान अल्ला हाफिज रुकसार खतावार हूँ तेरा दिल भी हूँ तेरा प्यार हूँ डूले जरामजा बन गई काधे पे तेरे चड़ गई अब चैन से सूजाओंगी फूलों की चादर चड़ गई यार से वादान भाया ववा की परस्तार हूँ बाबदान तेरी बर्गेडियर साब जनाब इस वक्त कैसे याद किया तब्रेज मियां हम बहुत अकेला महसूस कर रहे हैं आज शायद अपनी बेटी या फिर उसके आशिक ना ना तब्रेज मियां आशिक नहीं शोहर कहिए निकाह किया था ना हमारी बेटी ने उसके साथ यहीं खड़ी थी ना यहीं दुलहन बनकर लगता है कि अब भी खड़ी है शायद अभी अब्बू कहकर पोकारेगी अगर अफसौस हम तो उसकी डॉली भी ने उठा सके दब्रेज मियां डॉली ने उठी तो क्या हुआ पर उन दोलों का जनाजा तो आपने बड़े धुन दाम से उठाए न जनाब बहुत कड़वा सच बोलते हैं आप जहरीला हाँ जनाब जनाजा तो उठाया हमने एक मजबूर भाप और करी क्या सकता है अल्ला के हजूर में तड़प रहे हैं वो दोनों उनकी रूहों को सकून नहीं मिल रहा है इसलिए तो हम तड़प रहे हैं उनकी रूहों को सकून तब ही मिल सकता है जब शैतान को इस दुनिया से रहाई दिला दी जाए शैतान शैतान जब आए आए यह जब आज सनी होता तो कितना खुश होता मेजर राम, नियारेका, आप दोनों को नया महमान बहुत बहुत मुबारक है मेजर राम, डिफेंस मिनिस्ट्री से ये खता आया है पाकिस्टान के ब्रिगेडियर सरफरास खान, लो सी पर तुम से मिला चाहते हैं और सनी और रुखसार का कोई पैगाम भी देना चाहते हैं सर्थ उन दो बच्चों की याद में, ये दो फूल लेकर आया हूं, उनका पैगाम लाया हूं मुहबत, नफरत थी उन्हें सरहदों से, जिनकी बुन्याद सिर्फ खोन और नफरत पर रखी गई है। उनकी तमन्ना थी कि सरहदों पर फूल खिला दिये जाएं, नफरतों को मिटाकर गुलशन बसा दिये जाएं, ताकि लोगों के दिल मुहबत से भर जाएं। क्या स्नोमेंस लेंड का दायरा बढ़ा कर हम इतना बड़ा नहीं कर सकते हैं सर। जिसमें सारी दुनिया समा जाएं। जिससे दुनिया की सारी सरहदें, सारी नफरत हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाएं। आमीन। तो आएए हम मिलकर उनके खाबों के गुलशन की बुनियाद रखें। कुद्रत में बक्षा था हमको एक हसी जहां। तुकडे तुकडे कर टाला यू तुने सार। कहीं बनाया अमरीका, कहीं पे हिंदोस्तान। कहीं पे रश्या, कहीं पे योडो, कहीं पे पाकिस्तान। आओ, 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 मिलकर बनाएं। अमन का ऐसा एक मकान आओ, मिलकर बनाएं। अमन का ऐसा एक मकान जिसमें रहे इंसानियत और यहे इंसान। आओ, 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 आओ. कहीं पेमन का उस ऊकतान। कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो